आप सभी को मेरा नमस्कार। आज एक बहुत अहम मुद्दे को लेकर आप सभी के बीच प्रस्तुत हूँ। आशा है कि निश्चित रूप से आपके घर में जो पीढ़ी तैयार हो रही है वो इससे लाभान्वित होगी। कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर होने के नाते मैं देख रही हूँ कि बहुत से बच्चे ट्वेल्थ क्लास करते ही नॉन अटेंडिंग एजुकेशन की तरफ ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं या फिर अपना साल ड्रॉप करने के लिए सोचते हैं, स्पेशली वो बच्चे जो साइंस बैकग्राउंड से हैं। देखिए प्यारे बच्चों, नॉन अटेंडिंग एजुकेशन का सीधे सीधे असर आपके जीवन पर पड़ता है। बारहवीं के बाद जब आप कॉलेज में आते हैं तो महज आप शिक्षा लेने के लिए नहीं आते, बल्कि अपनी प्रोफेशनल स्किल्स को भी डेवलप करने के लिए आते हैं। बौद्धिक विकास जिसे हम कहते हैं, नैतिक जिम्मेदारी जिस बहुमूल्य वस्तु को कहा जाता है, वो हमारे अंदर जो पनपती है वो कॉलेज में, विश्वविद्यालय में जाकर एजुकेशन लेने से पनपती है, ना कि घर बैठकर या इधर उधर अपना समय जाया करके। अ, मानती हूँ कि कंपटीशन का युग है, प्रतियोगिताएँ आपको पास करनी होती हैं तीन साल के बाद, लेकिन उन तीन सालों के बाद जो आपको परीक्षाएँ देनी हैं, आप अपने जीवन का जो भी आधार चुनना चाहते हैं वो बारहवीं के बाद नहीं, बल्कि बारहवीं के बाद कोई उच्च शिक्षा प्राप्त कर उसके बाद चुनें और उसके बाद आप तैयारी करें या फाइनल ईयर में पहुंचकर तैयारी अगले पेपर के लिए करें। क्योंकि आप शुरुआत से ही छोड़ देंगे तो कहीं ना कहीं पिछड़ेंगे ज़रूर उन बच्चों से जो शिक्षा नैतिक तरीके से ले रहे हैं और सही मायने में मेहनत कर रहे हैं। क्योंकि बारहवीं के बाद जो बच्चे नॉन अटेंडिंग में जाते हैं वो बच्चे निश्चित रूप से तीन साल बाद या चार साल बाद भी उसी पायदान पर खड़े होते हैं जहां वो आज खड़े हैं। और दूसरी कैटेगरी आती है जो बच्चे नॉन अटेंडिंग नहीं लेना चाहते, लेकिन मजबूरन उन्हें लेना पड़ता है क्योंकि पैसा कमाना उनकी मूलभूत आवश्यकता होती है। तो प्यारे बच्चों, अगर आपके अंदर हिम्मत है, जज्बा है, दिमाग है, तन मन धन से आप काम करना चाहते हैं तो स्कूल या कॉलेज के बाद के जो कुछ घंटे होते हैं उनमें आप अपने घर में ट्यूशन पढ़ाकर भी आज आठ से दस हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपया कमा सकते हैं और वो पैसा निश्चित रूप से आपकी मासिक ज़रूरतों को पूरा कर देगा। तो आप अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ ना करें, दूरदर्शिता की कमी अपने अंदर ना आने दें। नॉन अटेंडिंग या फिर एक फुल टाइम जॉब अगर आप बारहवीं कक्षा करते ही चूज़ कर रहे हैं तो आप ये निश्चित रूप से सोचें कि आज से पाँच साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हैं। यदि ये सवाल मन में आने के बाद आपको लगे कि नॉन अटेंडिंग एजुकेशन ठीक है, तो मैं फिर भी कहूँगी एक बार किसी अच्छे अध्यापक से या काउंसलर से अपनी काउंसलिंग अवश्य करवाएं, ताकि पाँच साल बाद आपको उस भीड़ में ना खड़ा होना पड़े जहां पर आपके सामने केवल और केवल माँ-बाप के ताने हों, समाज से जो बिछड़ापन आप फेस करेंगे वो हो, या फिर ऐसा हो कि आपके माता-पिता आपको कहें कि आप होशियार हैं और समाज कहे, रिश्तेदार कहें, कहते थे बड़ा होशियार बना फिरता है, क्या किया इस बच्चे ने।
तो आप प्लीज़ इत्मीनान से सोचें कि आप नॉन अटेंडिंग एजुकेशन या ट्वेल्थ पास करते ही जॉब की तरफ क्यों जा रहे हैं। कोई भी आवश्यकता है, आज के दिन आप कॉलेजेस में जाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, स्कॉलरशिप भी मिलती हैं। स्कॉलरशिप ना मिल रही हो, आपके मार्क्स इतने ना हो, तो आप शाम के घंटे, दो घंटे शाम, दो घंटे सुबह, इन घंटों में भी काम करके मासिक ज़रूरतों जितना कमा लेंगे। मेरा कहना सिर्फ इतना ही है, आप भारत की आगामी पीढ़ी हैं, इस देश के भाग्य विधाता हैं, तो अपने भविष्य को बनाने के लिए खिलवाड़ खुद के साथ ना करें। इंसान को सारथी भी तभी मिलते हैं जब वो अपने साथ स्वार्थी नहीं बल्कि ईमानदार होकर सोचता है। एक बार ज़रूर गौर कीजिएगा। धन्यवाद। नमस्ते।